नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बेटा class eight social science history की हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, जिसकी डेट है 8 February. अगर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब करा दोस्तों और आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा बेटा। मेकिंग ऑफ नेशनल मूवमेंट, देशव्यापी आंदोलन की भूमिका। एडवेंट ऑफ महात्मा गांधी के आने से क्या हुआ? After successfully leading the non violent protest. Non violent का मतलब क्या होता है? जिसमें कोई भी हिंसा ना हो, कोई भी मारपीट ना हो। इस तरीके के बहुत सारे प्रोटेस्ट को जब उन्होंने ठीक से देख लिया था तो उसके बाद उन्होंने कुछ हमारे यहाँ कंट्री के लिए और भी चीज़ें करने की कोशिश की थी। ठीक है, तो हम देखिए उसकी बात करते हैं अब। He spent his first year in India, पहले साल उन्होंने ट्रैवल किया इंडिया में साउथ अफ्रीका से आने के बाद, लोगों को समझा, understanding the people, their needs, उनकी ज़रूरतें एंड ओवरऑल सिचुएशन, उनके हालात। His earlier intervention in local movements में जो उनके लोकल आंदोलन में पहले इंटरवेंशन थी वो चंपारण, इंडिगो प्लांटर्स, भारत के जो पौधे वाले इंडिगो प्लांट करने वाले हैं, खेदा फॉर पीजेंट्स एंड किसान और Ahmedabad for mill workers. Between 1919 to 1922 उसने, उन्होंने कुछ और प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए, जैसे Rowlatt Satyagraha, Khilafat agitation and non cooperation movement भी उन्होंने चलाया। इसके बेस पर हमारे सवाल भी हैं। Rowlatt Satyagraha, 1919 British government passed Rowlatt Act which was aimed at curbing the fundamental rights. इसका काम था इस एक्ट का कि लोगों के मौलिक अधिकारों को छीना जाए, जैसे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, अपनी बात कहने का हक, स्ट्रेंथन्ड पुलिस पावर्स, और पुलिस की पावर को बढ़ा दिया गया। Gandhi ji asked the Indians to observe April 6, 1919 is day of non violent opposition to the act. उन्होंने कहा कि भारत के सभी नागरिक इसका विरोध करें as day of humiliation and prayer की इससे हमारा अधिकारों का उपहास होगा, हास होगा, एंड प्रेयर प्रार्थना। नंबर ऑफ डेमोन्स्ट्रेशन और हड़ताल उस दिन देखी गई। It turned out to be the first all India struggle और पूरे भारत ने मिलकर इसके खिलाफ 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को स्ट्रगल किया, ऑल्दो it was restricted, जबकि यह कुछ शहरों तक रिस्ट्रिक्टेड था। Government use brutal measures to suppress them. Government ने बहुत ही खराब खराब तरीकों का इस्तेमाल किया इसको सप्रेस करने के लिए, इस एक्टिविटी को। और अप्रैल 13 1919, 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को on the occasion of Baisakhi, Baisakhi के ओकेजन पर British General Dyer open fire without any warning to a peaceful gathering at Jallianwala Bagh. 13 अप्रैल 1919 को ब्रिटिश जनरल डायर जो थे उन्होंने गोली चला दी बैसाखी के दिन जलियांवाला बाग पर, जिसमें बहुत सारे पर्सन्स ओल्ड और यंग मारे गए। On learning about the massacre, Rabindranath Tagore ने अपने पेन को एक्सप्रेस किया बाय रेनाउंसिंग his knighthood, कि अपनी जो उनको चीज़ें मिली हुई थी उसको उन्होंने क्लेम किया और उसको वापस भी करने की प्रयास किया, जो भी उनको सामान थे।
Khilafat agitation and the call for non cooperation, दो मूवमेंट और रह गई। तो देखिए after defeat of Turkey first world war में जब टर्की हारा तो British impose a harsh treaty. British ने तुर्की सुल्तान के ऊपर बहुत ही एक गंभीर तरीके की हार्श ट्रीटी लगा दी, which was considered as Khilafa of Muslims all over the world, और जिसको ये माना गया कि पूरे मुस्लिम्स के वो खिलाफ हैं, जिनको खलीफा माना जाता था, सॉरी जिनको खलीफा माना जाता था तुर्की सुल्तान को, उनके खिलाफ। This angered the Indian Muslim, इसलिए भारतीय मुसलमानों को भी गुस्सा आया। वो were already infuriated at the Britishers, जो ऑलरेडी भारत के ब्रिटिशर्स जो भारत में उनके खिलाफ थे जलियांवाला बाग के कारण। Leaders of Khilafat movement Mohammad Ali और शौकत अली थे। Started agitation against the British to restore the powers, और उन्होंने पावर्स को रिस्टोर किया, तुर्किश रूल के रूलर की पावर को रिस्टोर करने के लिए एजिटेशन या विरोध धरने किए। गांधी जी सपोर्टेड their call, उन्होंने भी उनका सपोर्ट किया और कहा पंजाब रॉन्ग्स, जलियांवाला बाग, खिलाफत रॉन्ग और डिमांड ऑफ स्वराज रखते हुए आगे हमें बढ़ना चाहिए। अब हमें कुछ पांच क्वेश्चंस करने हैं। Mention some of the earlier interventions after coming back to India. तो भाई फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो ये हो जाएगा, ये उनके अर्लियर इंटरवेंशन थे, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है why was Rowlatt Act opposed by Indian leaders. Indian leaders ने रोलवेट एक्ट को क्यों अपोज किया? तो क्यों अपोज किया, इसको ऐसे लिखेंगे बल्कि हम पहले यार, Rowlatt Act opposed by Indian leaders because, because और because के बाद क्या लिखेंगे बेटा हम, because के बाद लिखेंगे it was aimed at curbing the fundamental rights and freedom of expression and strengthened police power. इसके साथ हो जाएगा सेकंड क्वेश्चन खत्म। अब अपने पास तीन क्वेश्चन बच गए, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। आइए करते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन था what was Khilafat movement, write the name of leaders. Khilafat movement एक एजिटेशन था इंडियन मुस्लिम्स का, अलाइड विद इंडियन नेशनलिज्म, राष्ट्रवादियों के साथ, वर्ल्ड वॉर वन के बाद। Its purpose was to pressure the British government to preserve the authority of Ottoman Sultan. जो तुर्किश का सुल्तान था उन्हीं को खलीफा ऑफ इस्लाम बनाया जाए, इसके लिए प्रोटेस्ट किया गया था following the breakup of Ottoman Empire, क्योंकि ऑटोमन एम्पायर जो खराब हो गया था, टूट गया था at end of war, first world war के बाद। लीडर कौन थे? Mohammad Ali and Shaukat Ali. Why was the call for non cooperation movement given by Gandhi ji? 1920 में Gandhi ji launch non cooperation movement aim to resist British rule. जिसका मेन टारगेट था कि भारत में विदेशियों और ब्रिटिशों के रूल को कम किया जाए through non violent means. Protesters would refuse to buy British goods and adopt the use of good manufactured locally. इससे क्या हो गया कि प्रोटेस्टर्स जो थे वो भारत का सामान इस्तेमाल करने लगे और बाहर का नहीं। The Britishers would have suffered economically. और क्यों किया गया? क्योंकि इस बायकॉट से ब्रिटिशर्स को पैसे कमी हो सकती थी।
In your opinion why would Gandhi ji supported Khilafat movement? Congress leader Mohandas Gandhi and Khilafat leaders promise to work and fight together. उन्होंने साथ वादा किया लड़ने का, इसलिए उनका सपोर्ट किया। For cause of Khilafat and Swaraj. Seeking to increase pressure on the colonial government, the Khilafat become major part of non cooperation movement. और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का वह अहम हिस्सा बनने के लिए तैयार हुए, जिसके कारण गांधी जी ने उनका सपोर्ट किया। A nation wide campaign of mass peaceful civil disobedience, जिसमें सब लोग बड़ी शांति से मना करते रहे अंग्रेजों के हर कार्य को। तो बेटा इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो हमें सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद।